डियर स्टूडेंट्स, आप सभी जानते हैं किसी भी देश का जो डेवलपमेंट है वह उसकी शिक्षा प्रणाली पर ही निर्भर होती है। यानी कोई भी देश हो, हर देश के लिए अपनी शिक्षा प्रणाली को मजबूत करना बहुत ही आवश्यक होता है और शिक्षा के जो लेवल हैं, जो स्तर हैं, उसको भी उच्च स्तरीय बनाने के लिए बहुत सारे ट्रेंड टीचर की आवश्यकता होती है। टीचर के स्किल को निखारने के लिए बहुत सारे कोर्स हैं हमारे इंडिया में। उन कोर्सेस में टीचर के स्किल पे ही काम होता है, यानी एक तरह से टीचर को ट्रेंड किया जाता है। अध्यापकों के अगर कौशल को निखारने की बात की जाए तो इसके लिए बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल हैं हमारे इंडिया में। उन्हीं में से एक कोर्स है एनटीटी का कोर्स, Nursery Teacher ट्रेनिंग, जिसे ईसीसीई कोर्स भी कहा जाता है, अर्ली चाइल्ड केयर एजुकेशन। वैसे तो यह कोर्स कुछ कॉलेजेस में दो वर्ष का भी है और अब इसकी जो अवधि है वह एक साल की है। कई कॉलेजेस में आज भी दो वर्षों का करवाया जाता है एनपीटीटी, बट अगर देखा जाए तो इसकी अवधि जो है वह एक साल की है। आज हम जो बात करेंगे वह एनटीटी के कोर्स के बारे में ही बात करेंगे, क्योंकि अगर आप Nursery Teacher बनना चाहते हैं या प्री Primary Teacher बनना चाहते हैं तो आपके मन में कुछ सवाल जरूर उठते होंगे, जैसे एनटीटी कोर्स क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये कहां से करें, और टीचर बनने के लिए, एनटीटी टीचर बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए और सिलेबस क्या होगा। तो बहुत सारी चीजों पे आज हम डिस्कस करेंगे। नमस्कार, मैं हूं एमएस चौहान और आप देख रहे हैं Aaradhya Digital Learning के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इस चैनल पे नए हैं, तो सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि टीचिंग से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस हैं उसकी अपडेट आपको समय समय पे मिलती रहे। और इस वीडियो को पूरा देखें, पूरा देखने के बाद लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड, अपने रिलेटिव के साथ शेयर भी करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज आपके उन सारे प्रश्नों के जवाब के साथ। सबसे पहला तो आप इस थंबनेल को देखकर समझ गए होंगे कि ये पूरी की पूरी वीडियो जो है वो Nursery Teacher को लेकर बनी है, यानी कैसे बने, इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है। और अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपने एक बात तो देखी होगी कि Nursery Teacher ट्रेनिंग में स्कोप भी बहुत ज्यादा है। Nursery Teacher ट्रेनिंग में स्कोप भी बहुत ज्यादा है। तो कहीं ना कहीं आप इस बात को भी ध्यान में रख करके आप इस चीज को जरूर देखेंगे कि इसको करने के लिए, इसे करने के लिए किस प्रकार से हम कौन-कौन से कोर्स करें ताकि हम गवर्नमेंट प्री primary teacher बन सकें। क्लियर है? चलिए, तो सबसे पहले देखें तो एनटीटी कोर्स के लिए, एनटीटी का जो कोर्स है इसके लिए अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ऊपर, अगर आप देखें तो सबसे पहले ऊपर अगर देख पा रहे होंगे तो एनटीटी कोर्स के जो कुछ हाईलाइट्स हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला हाईलाइट है कि भाई कोर्स लेवल क्या है, तो यह एक प्रकार का डिप्लोमा कोर्स है। क्या है? डिप्लोमा कोर्स है। यानी यह डिप्लोमा कोर्स जो होता है, अगर आप देखें तो इसकी एलिजिबिलिटी है टेन प्लस टू, ठीक है। फुल फॉर्म आपको पता ही चल गया कि एनटीटी का मतलब होता है Nursery Teacher ट्रेनिंग, है ना। और इसे एक और नाम से जानते हैं ई सी सी ई, यानी E for early child care education. Duration इसका वन ईयर है या टू इयर्स भी है कुछ कॉलेजेस में, ठीक है। कुछ कॉलेजेस में टाइपिंग मिस्टेक है थोड़ा सा, कुछ कॉलेजेस में क्या है दो साल का भी है। एडमिशन एंट्रेंस के बेस भी, भी होता है और मेरिट बेस पे भी होता है। ये मेरिट का बेस जो होता है वो ट्वेल्थ का जो स्कोर कार्ड है ना आपका, उसके बेस पर, ठीक है। ट्वेल्थ में जितने भी आपने मार्क्स, अ, गेट किए होंगे उसके आधार पर। कोर्स फीस जो है लगभग मान के चले कि अगर गवर्नमेंट कॉलेज हो तो पांच हजार से लेकर के प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में तीस हजार तक की इसकी फीस, इसके बीच में, मतलब कोई फिक्स नहीं है, बट पांच हजार से तीस हजार के बीच में खर्च आता है। जॉब टाइप की अगर बात करें तो इस कोर्स को करने के बाद, एनटीटी या ईसीसी कोर्स को करने के बाद आप प्री primary teacher बन सकते हैं, Nursery Teacher बन सकते हैं, ये आपका जॉब प्रोफाइल हो जाएगा। और पे स्केल की अगर बात करें तो प्राइवेट स्कूलों में दस हजार से इसकी शुरुआत करते हैं और यह अगर रेपुटेड है या एक्सपीरियंस के बाद चालीस हजार तक इसकी सैलरी जाती है। क्लियर है? तो यह कुछ की फीचर्स थे आपके एनटीटी को लेकर के, है ना। एनटीटी के लिए आप जो मैंने हाईलाइट किया है ये मेन मेन चीजें हैं जो बेसिकली आपको जानना चाहिए। चलिए आगे हम देखते हैं। अब एनटीटी कोर्स या ईसीसी कोर्स के लिए बेसिकली अगर देखें तो एक बात तो यह तय है कि आपने ये तो जरूर देख लिया कि एक तो हमारे पास ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स है ना, या फिर बहुत सारे कॉलेजेस जो हैं वह कैटेगरी है ना, कैटेगरी यानी एस सी एस टी के लिए, ओबीसी के लिए पांच परसेंट का यहां रिलैक्सेशन भी देती है। तो बारहवीं मिनिमम योग्यता है बारहवीं, और यहां पर आप ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ के बाद आप यहां पर एनटीटी या ईसीसीई कोर्स को कर सकते हैं। इसके बाद अब ईसीसी और एनटीटी के कोर्स को करे कहां से, सवाल यह भी आता है। तो भाई मान्यता प्राप्त संस्थानों में वोकेशनल कोर्स के रूप में यह करवाया जाता है, या फिर अन्य विकल्प के रूप में आप इग्नू, है ना, Indira Gandhi national open university से भी आप इस ईसीसी कोर्स को कर सकते हैं, वहां भी दाखिला ले सकते हैं। या इग्नू से डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के तहत करवाया जाता है। ठीक है, अब इससे इस कोर्स को करने के बाद आपके पास जो ऑप्शन है, अगर हम उस ऑप्शंस की बात करें तो यह ऑप्शन आपका क्या हो सकता है। तो भाई आपने देखा होगा कि जो एलकेजी, यूकेजी और जो Nursery Teacher होते हैं, चाहे वह गवर्नमेंट सेक्टर वाले स्कूल हो या प्राइवेट सेक्टर वाले स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल, इन दोनों तरह के विद्यालयों में आप एलिजिबल हैं इन बच्चों को पढ़ाने के लिए। क्लियर है? यानी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, एक तो गवर्नमेंट स्कूल में आप इस कोर्स को करके प्री primary teacher बन सकते हैं, दूसरा आपके पास प्राइवेट स्कूल भी है, इन प्राइवेट स्कूलों में भी आप टीचर बन सकते हैं। और आपने देखा होगा कि आंगनवाड़ी में भी जो वैकेंसी आती है, आंगनवाड़ी में भी आपने देखा होगा वैकेंसी, आंगनवाड़ी वाले भी जो वैकेंसी है उसमें भी वह एनटीटी और ईसीसी जैसे कोर्स की डिमांड करते हैं। तो है तो यह बहुत ही इजी है, बहुत ही छोटा सा कोर्स है, बट बड़े काम की चीज। 18 वर्ष से लेकर के 35 वर्ष तक के विद्यार्थी इस कोर्स में प्रवेश ले सकते हैं, है ना। यानी एक मिनिमम अगर देखा जाए तो 18 से 35 वर्ष इसका क्राइटेरिया है कि भाई आप जो है इस कोर्स को कर सकते हैं। क्योंकि वैसे भी देखा जाए तो आप इसमें जो वैकेंसी है वो आपके लिए Nursery Teacher ट्रेनिंग की निकलेगी, और Nursery Teacher ट्रेनिंग के लिए आप जब बच्चों को पढ़ाएंगे तो उसकी एक समय अवधि होती है, वह 18 से 35 वर्ष की रखी गई है मिला जुला करके। ठीक है, तो यह भी क्लियर हो गया। अच्छा, इस कोर्स की अगर हम बात करें तो इस कोर्स के अगर सिलेबस की बात करें तो इनकी जो बुक्स होती है ना, वो लगभग कुछ, जैसे टीचिंग मैथोलॉजी का आपने देखा होगा, या फिर basic of pre primary education के बारे में कुछ मेथड्स ऑफ टीचिंग के बुक्स आपको मिलेंगे, कुछ चाइल्ड साइकोलॉजी के मैसेज कुछ बुक्स मिलेंगे, इस प्रकार कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट के मिलेंगे, कुछ चाइल्ड केयर हेल्थ के बारे में मिलेंगे, कुछ नर्सरी स्कूल ऑर्गेनाइजेशन, कुछ आ, आ, मतलब प्रैक्टिकल नॉलेज के आधार पर कुछ बुक्स मिलेंगे, कुछ इसी प्रकार का इनका पाठ्यक्रम होता है। क्लियर है? जहां तक अगर बात करें तो इस कोर्स को करने के बाद कुछ और भी ऑप्शंस हैं आपके पास, जहां आप उन ऑप्शंस को कर सकते हैं। हो सकता है आप अपना प्ले स्कूल खोलना चाहते हो तो वहां भी आपके लिए हेल्पफुल होगा प्ले स्कूल के लिए। और अगर देखा जाए तो अगर आप किसी एनजीओ से जुड़ के काम करना चाहें तो भी आप छोटे बच्चों के लिए काम कर सकते हैं। तो ये नहीं कि सिर्फ गवर्नमेंट जॉब ही, आप अपना खुद का भी काम कर सकते हैं, है ना, ओपन कर सकते हैं प्री नर्सरी स्कूल। तो इसका वर्क जो है वह बेसिकली वाइटल है, है ना। आपने देखा होगा क्रैच की भी प्रथा है, छोटे बच्चों को जहां देखभाल के लिए रखा जाता है वहां भी अगर इस तरह के कोर्स आपने किया है तो आपको वहां पर क्या मिल सकता है, आपको प्रेफरेंस मिल सकता है आपको ज्यादा। तो इस प्रकार से <clears throat> हमने यह जाना कि एनटीटी क्या है, इसको कैसे कर सकते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और हम इसको कहां से कर सकते हैं। जहां तक मान्यता प्राप्त संस्थानों की बात है, जहां तक मान्यता प्राप्त संस्थानों की बात है तो मान्यता प्राप्त संस्थान में अगर हम देखें तो बहुत सारे संस्थान हैं, जैसे Delhi University of Early Child Care and Education, Delhi से भी आप इसे कर सकते हैं। आपको बताया, एक हमने आपको बहुत बड़ी संस्था का नाम बताया इग्नू, इग्नू से भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं डिस्टेंस मोड में। उसी प्रकार से बहुत सारे हैं, आप जब इसको सर्च करेंगे तो जितने भी मान्यता प्राप्त संस्थान हैं, है ना, जो कि एनसीटीई के नॉर्म्स को फॉलो करते होंगे, उस संस्थान से आप इस कोर्स को कर सकते हैं, वो वैलिड होगा पूरी तरह से। क्लियर है? तो मैं आशा करता हूं कि एनटीटी से रिलेटेड, एनटीटी से रिलेटेड जो भी बेसिक इंफॉर्मेशन या जानकारी थी डिटेल वे में, वह मैंने आपको देने की कोशिश की है। अगली जो वीडियो है वो हमारा पूरा का पूरा रहने वाला है प्राइमरी टीचर के ऊपर, है ना। तो नेक्स्ट वीडियो में हम प्राइमरी टीचर के ऊपर पूरा डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, मिलते हैं जल्दी ही इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।